Hello everyone. So this is our question number second. We are going to solve off uh, the partnership final accounts and we are we are already covered the, with the one question and and I hope कि आपके वो क्वेश्चन पूरा क्लियर हुआ रहेगा। काफ़ी इजी क्वेश्चन है जो आपके 12th स्टैंडर्ड में होता था वैसे ही टाइप का क्वेश्चन है। तो आज हम करंट अकाउंट के बारे में पढ़ेंगे कि करंट अकाउंट अगर आपके क्वेश्चन में दिया गया है तो उसको किस तरीके से आपको प्रिपेयर करना है। तो ध्यान से देखो, इस क्वेश्चन में कैपिटल अकाउंट तो है ही है, क्वेश्चन में करंट अकाउंट भी आपको दिया हुआ है। सबसे पहले formatting, Dalal and Raja are partner sharing profits and losses equally. From the following trial balance of the firm prepare trading account, profit and loss account for the year ended. तो ईयर काफ़ी पुराना है थोड़ा सा। Stock purchase, sales return, debtors, wages, royalties, furniture, machinery. देखो एडवर्टाइजमेंट है यहाँ पे 4 इयर्स, तो ये आपका हिडन एडजस्टमेंट है। तो ये कैसे करना है देखो, 4 इयर्स के लिए कितना है, 4 इयर्स के लिए है 4000, कितना है 4 इयर्स के लिए 4000 दिया है, 4 इयर्स के लिए 4000। तो आपका फाइनल अकाउंट एक साल के लिए बनता है, 1 ईयर के लिए हाउ मच, क्रॉस मल्टीप्लाई करो, आपको आउट जो भी प्रीपेड है वो मिल जाएगा। तो प्रीपेड कितना होगा, प्रीपेड रहेगा 3000। 4 साल के लिए अगर 4000 आप एडवर्टाइजमेंट का खर्चा करते हो तो एक साल के लिए 1000 होना चाहिए, लेकिन यहाँ पे 4000 दिया है, मतलब आपका 3000 जो है वो प्रीपेड है, वो हम करेंगे। Next is salary, provident fund contribution, PF investment, insurance, drawings, capital accounts, बहुत सारे पॉइंट्स दिए हुए हैं। एडजस्टमेंट देखते हैं। देखो closing stock, cost price 25, market price 30, कौन सा लेना है आई होप कि आपको ऑलरेडी पता है इसमें से कौन सा लेना है, विच एवर इज स्मॉल। तो 25,000 हम कंसिडर करेंगे, मार्केट प्राइस हम कंसिडर नहीं करेंगे बिकॉज ये स्मॉलेस्ट अमाउंट नहीं है। Dalal has taken goods worth rupees 500 for his personal use, तो पर्सनल यूज के लिए उसने गुड्स लिया, ये हमने ऑलरेडी डिस्कस किया था, दैट इज ड्रॉइंग्स। एक एंट्री होगा ट्रेडिंग अकाउंट के क्रेडिट साइड में, एक एंट्री होगा, अ, पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट के जगह पे अभी हम करंट अकाउंट बनाएंगे वहां पे होगा। Goods amounting to 3000 were sold and dispatch but no entry was made in the sales book. Goods sold, unrecorded sales है, unrecorded sales. I repeat the effect, unrecorded sales. सबसे पहला इफेक्ट आपको सेल्स में ऐड करना है 3000 और दूसरा इफेक्ट आपको ऐड करना है डेटर्स में, बिकॉज सेल्स हमेशा डेटर्स के साथ रिलेट करता है। पहला इफेक्ट सेल्स में ऐड करना है 3000 और दूसरा इफेक्ट डेटर्स में ऐड करना है। चलो आगे बढ़ते हैं। प्रीपेड इंश्योरेंस सबको पता है, इंश्योरेंस में से लेस करना है और second effect balance sheet asset side. Depreciate furniture, furniture में से लेस करना है, मशीनरी में से लेस करना है depreciation. Second effect profit and loss debit side. Write off bad debts 400 and provide reserve for doubtful debt 3% on debtors. तो ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट इस क्वेश्चन का इंपॉर्टेंट एडजस्टमेंट है, आरडीडी है, डेटर्स के साथ लेस ही होगा, लेकिन पहले हम सारे एडजस्टमेंट करेंगे अनरिकॉर्डेड सेल्स वाला, वो एक एक करके शुरू करेंगे, ठीक है। चलो opening stock, purchases, sales return, ये 3 पॉइंट पहले देखते हैं। तो ये आपके सामने ट्रेडिंग अकाउंट, ओपनिंग स्टॉक 20,000 लिख दिया है, परचेजेस वन लाख थर्टी टू हंड्रेड में से परचेज रिटर्न भी आपके क्वेश्चन में है, तो one lakh thirty two hundred में से थ्री थाउजेंड टू हंड्रेड माइनस करेंगे तो मिलेगा वन ट्वेंटी सेवन थाउजेंड। फिर वेजेस लिख दिया है, रॉयल्टीज लिख दिया है। ध्यान रखना, मैं ट्रेडिंग का पहले एक्सप्लेन कर देता हूँ आपको, फिर प्रॉफिट एंड लॉस में जाएंगे। तो ट्रेडिंग अकाउंट में ओपनिंग स्टॉक था, परचेजेस था, we have purchases and purchase return, wages था हमारे पास और रॉयल्टीज भी था, ठीक है। फिर क्रेडिट साइड में जाएंगे, बाय सेल्स, सेल्स में ऐड करना है, करना है हमें अनरिकॉर्डेड सेल्स। अनरिकॉर्डेड सेल्स देख लेते हैं एक बार। देखो अनरिकॉर्डेड सेल्स है यहाँ पे थ्री थाउजेंड और हमारा सेल्स रिटर्न भी है। सेल्स रिटर्न कितना है देखो, सेल्स रिटर्न यहाँ पे दिया हुआ है, सेल्स रिटर्न फाइव हंड्रेड है। तो यही प्रेजेंटेशन है, ध्यान से आपको प्रेजेंट करना है। By sales one seventy five hundred, unrecorded sales three thousand, sales return पाँच सौ रुपया। तो ये सब माइनस हो गया यहाँ पे। फिर एक एडजस्टमेंट था विड्रॉन बाय दलाल फाइव हंड्रेड, तो गुड्स विड्रॉन बाय दलाल, तो by goods withdrawn by Dalal five hundred, closing stock है ट्वेंटी फाइव थाउजेंड, तो आपको ये जीपी मिल जाएगा, ठीक है। मैं एक बार आपको फिर से एडजस्टमेंट सभी का इफेक्ट बता दूंगा, तो ये आपको जीपी मिल जाएगा, ठीक है। जीपी वगैरह ढूंढना तो बहुत इतना डिफिकल्ट कैलकुलेशंस नहीं। Stock is complete, purchase is complete, sales return is complete, wages is complete, royalties is complete. अभी डेटर्स, फर्नीचर, मशीनरी, ये जरा असेट साइड देख लेते हैं प्रेजेंटेशन इसका। देखो debtors twenty thousand, unrecorded sales three thousand, तो ट्वेंटी प्लस थ्री ट्वेंटी थ्री। फिर एडजस्टमेंट में जाना है, एडजस्टमेंट में आपको देखो लास्ट एडजस्टमेंट दिया है, the last adjustment is write off bad debts four hundred and RDD है थ्री परसेंट ऑन डेटर्स, तो तीन परसेंट आरडीडी है। तो देखो कैसे करना है इसका, तीन परसेंट कैसे ढूंढना है, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट। तो debtors is twenty thousand, unrecorded sales है थ्री थाउजेंड, तो ट्वेंटी प्लस थ्री करेंगे तो आएगा ट्वेंटी थ्री। ट्वेंटी थ्री में से फर्दर बैड डेट्स है चार सौ माइनस किया तो आया ट्वेंटी टू सिक्स हंड्रेड। फिर लास्ट में परसेंटेज ढूंढना है, ट्वेंटी टू सिक्स हंड्रेड का थ्री परसेंट ढूंढना है। यही मिस्टेक होता है, जो ट्वेंटी थाउजेंड के ऊपर आप कैलकुलेट करते हो three percent, it is wrong. तो whatever difference we are getting, twenty two six hundred we got the answer, तो ट्वेंटी टू सिक्स हंड्रेड का three percent that comes to six seventy eight. फिर इसमें से ये माइनस करेंगे तो आ जाएगा ये। Similar furniture depreciation, machinery depreciation, ठीक है, वो तो आप कर सकते हो, उसमें कोई कैलकुलेशन एरर नहीं होगा। प्रॉफिट एंड लॉस में देखते हैं, देखो bad debts, old bad debts question में नहीं है, new RDD, new bad debts और फर्दर न्यू आरडीडी, तो दोनों ऐड करना है। क्या था फॉर्मेट, मैंने आपको लास्ट लेक्चर में भी बताया था, bad debts plus further bad debts plus new RDD less old RDD. Bad debts नहीं है हमारे पास, new RDD, further bad debts कितना है फोर हंड्रेड, न्यू आरडीडी अभी हमने जो थ्री परसेंट कैलकुलेट किया था डेटर्स के ऊपर सिक्स सेवेंटी एट, ठीक है। ओल्ड आरडीडी, ओल्ड आरडीडी आपके क्वेश्चन में रहेगा क्रेडिट साइड में, ट्रायल बैलेंस के, एक बार दिखा देता हूँ। देखो ट्रायल बैलेंस के क्रेडिट साइड में ये देखो रिजर्व फॉर डाउटफुल डेट्स कितना है पाँच सौ रुपया, तो यही यहाँ पे माइनस किया गया है।
लेस ओल्ड आरडीडी पाँच सौ रुपये, तो वन जीरो सेवन एट में से फाइव हंड्रेड माइनस करेंगे तो आएगा six five seventy eight. Depreciation furniture का लिख दिया, मशीनरी का लिख दिया। आई होप कि ये तो आपको क्लियर है, इसलिए थोड़ा सा क्विकली आपको करवा रहा हूँ। चलो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पॉइंट में जाएंगे। अभी नेक्स्ट पॉइंट है हमारा सैलरी, एडवर्टाइजमेंट और सैलरी। प्रॉफिट एंड लॉस में जाएंगे, प्रॉफिट एंड लॉस दिखा देता हूँ आपको। देखो सैलरी एडवर्टाइजमेंट फोर थाउजेंड, ठीक है, चार, चार साल का चार हज़ार है तो एक साल का एक हज़ार है, तो आपका प्रीपेड कितना है थ्री थाउजेंड, तो four thousand minus three thousand one thousand. Student कहाँ गलती करते हैं, फोर थाउजेंड में से वन थाउजेंड माइनस करके बाहर थ्री थाउजेंड लिखते हैं, ऐसा नहीं है। तो एक साल का, बिकॉज फाइनल अकाउंट्स हम एक ही ईयर के लिए प्रिपेयर करते हैं, तो वो आपको ध्यान रखना है। Four thousand minus three thousand is one thousand, that is very important factor. To salary three thousand बाहर आ गया, हमको कैलकुलेशन एडवर्टाइजमेंट हो गया। फिर प्रोविडेंट फंड कंट्रीब्यूशन आपको दिया था क्वेश्चन में पाँच सौ, वो भी लिख दिया। इंश्योरेंस पाँच सौ, प्रीपेड था हंड्रेड, तो फोर हंड्रेड इज द आंसर। इसके सेकंड इफेक्ट्स काफ़ी इंपॉर्टेंट, जो भी प्रीपेड है उसका सेकंड इफेक्ट कहा जाता है बैलेंस शीट के असेट साइड में, तो बैलेंस शीट के असेट साइड में आपको प्रीपेड का भी सेकंड इफेक्ट देना है, ठीक है। तो काफ़ी ईजी क्वेश्चन है, इसलिए थोड़ा सा क्विकली आपको करवा रहा हूँ। इंश्योरेंस होगा, cash balance sheet asset side, drawings दलाल और राजा। देखो अभी इस क्वेश्चन में पार्टनर्स कैपिटल भी है और पार्टनर्स करंट भी है, तो जब भी आपके पास पार्टनर्स कैपिटल और करंट रहेगा तो रिमेंबर कैपिटल अकाउंट हम डायरेक्टली बैलेंस शीट के लाइबिलिटी में लिखेंगे। देखो दलाल्स कैपिटल, राजास कैपिटल, ये दोनों के दोनों डायरेक्टली आपको लिखना है। लेजर आपको पार्टनर्स कैपिटल का नहीं बनाना है, करंट का बनाना है। तो करंट में सबसे पहले बाय बैलेंस टू थाउजेंड, टू थाउजेंड, ये क्वेश्चन के क्रेडिट साइड में आपके पास अवेलेबल है। देखो करंट कैपिटल पंद्रह पंद्रह डायरेक्टली हमने लिख दिया balance sheet liability side. Current account के जो वैल्यूज है टू थाउजेंड, टू थाउजेंड, उसके लिए लेजर बनाया, तो वो करंट अकाउंट जरा दिखा देता हूँ। तो करंट अकाउंट के क्रेडिट साइड में देखो बाय बैलेंस लिख दिया टू थाउजेंड, टू थाउजेंड, फिर डेबिट साइड टू ड्राइंग्स, दलाल का ड्राइंग्स थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड और राजा का ड्राइंग वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड। आगे बढ़ते हैं अभी हम क्रेडिट साइड में जाएंगे फॉर्मेट के, ये तो हो गया। कैपिटल अकाउंट कहाँ लिखना है, fifteen thousand, fifteen thousand directly balance sheet liability side. Capital का कोई भी लेजर नहीं बनेगा जब आपके पास ओनली करंट अकाउंट रहा तो करंट अकाउंट का ही लेजर बनेगा, ओनली कैपिटल रहा तो कैपिटल का लेजर बनेगा। क्या करंट का तो लेजर हमने बनाया। Sales is complete, purchase return is complete, commission profit and loss credit side, because ये क्रेडिट में है। देखो बाय कमीशन तीन सौ रुपये, ये भी हो गया। फिर interest on PF investment, interest on provident fund investment, ध्यान रखना interest on provident fund investment, this is your balance sheet liability side, क्योंकि लिए प्रोविडेंट फंड पे जो इंटरेस्ट होगा वो जमा होके हमें प्रोविडेंट फंड का जो होल्डर है उसको पेमेंट करना पड़ता है, इसीलिए वो लाइबिलिटी साइड है। अगर आप इसको इनकम में रिकॉर्ड करोगे तो गलत हो जाएगा, ध्यान रखना interest on provident fund investment ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। बहुत सारे स्टूडेंट्स यहाँ पे गलती करेंगे, यहाँ पे उसको इनकम करके रिकॉर्ड कर लेंगे बिकॉज क्रेडिट साइड है। बट जो भी पीएफ का कॉन्ट्रीब्यूशन होता है उस पर जितना इंटरेस्ट एक्यूमुलेट होता है वो हमें वो पीएफ वाले को जब रिटायर होता है वो पर्सन तभी उसको देना पड़ता है, इसलिए वो लाइबिलिटी में ही आएगा। अगले पॉइंट में जाएंगे, नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, फिर मैं सब सभी एडजस्टमेंट का एक बार आपको फिर से इफेक्ट बताऊंगा। प्रोविडेंट फंड, ये भी balance sheet liability side, RDD हो चुका है, creditors balance sheet liability side. अब एडजस्टमेंट देखते हैं, सारे adjustment. Closing stock cost price 25, market price 30, तो पहला effect trading account credit side 25,000 by closing stock. दूसरा effect balance sheet asset side by closing stock. Dalal has taken goods worth rupees 500 for his personal use. तो क्या है पहला effect, trading account credit side, देखो goods withdrawn by Dalal 500। दूसरा effect partners current account debit side, ये देखो टू ड्रॉइंग्स 500 दलाल के कॉलम। नेक्स्ट एडजस्टमेंट में जाते हैं। नेक्स्ट एडजस्टमेंट है goods worth rupees 3000 were sold and dispatch, तो ये है अनरिकॉर्डेड सेल्स। पहला इफेक्ट सेल्स में ऐड करना है, दूसरा इफेक्ट डेटर्स में ऐड करना है, जो ऑलरेडी हमने कर दिया। प्रीपेड इंश्योरेंस इज 100, तो प्रीपेड इंश्योरेंस क्या है हमारा 100 है प्रीपेड, तो हमने इंश्योरेंस में से इसको लेस कर दिया, इंश्योरेंस में से क्या कर दिया लेस। और दूसरा effect balance sheet asset side, depreciate furniture machinery ये भी हो गया, राइट ऑफ बैड डेट्स ये भी हमारा हो चुका है। अभी ट्रेडिंग अकाउंट में देखो ग्रॉस प्रॉफिट 44,500 है, कैलकुलेट कर लिया हमने। फिर नेट प्रॉफिट यहाँ पे वैल्यू आ गई है 32,572, उसमें उसको डिवाइड कर दिया दोनों पार्टनर में, 16,286, 16,286, दोनों के दोनों वैल्यूज यहाँ पे आ चुके हैं। फिर ये 16,286 यहाँ पे ट्रांसफ़र किया, फिर यहाँ पे बैलेंसिंग फिगर हमें मिला है टू बैलेंस कैरी डाउन 14,286 और 16,786। फिर इसी को हमने ट्रांसफ़र करना है, कहाँ पे ट्रांसफ़र करना है, 14,286 और 16,786। देखो यहाँ पे ट्रांसफ़र करना है Dalal's current account 14,286, Raja's current account 16,786, तो यहाँ पे ट्रांसफ़र करना है। फिर उसके बाद आपको टैली करना है 83,272, 83,272 the total, that is the value. तो आपको ध्यान रखना है accordingly, this is the value 83,272, 83,272, ये आपकी वैल्यू मिल गई है, तो जो आपको बैलेंस शीट को टैली करेंगे। That's it from this question. अगर आपको कोई भी एडजस्टमेंट में प्रॉब्लम है तो मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करें। अगली बार मिलेंगे नए क्वेश्चन के साथ। Thank you very much.